साजके क्या फिर से तुम भागने के बारे में सोच रहे हो तू यहाँ भी आ गया सरफिरा नौ सीख्या निंजा तुझे उसने भीजा है न मैं सकुरा से पहली ही कह चुका सब कुछ खत्म मुझे अकेला छोड़ दो क्या हुआ बहुत हगस्य में लग रहे हो क्यों हूँ समझ नहीं आता आखिर तुम्हें हो गया है तुम हम सब के साधा सा क्यों कर रहे हो मैं क्या करता हूँ उससे तुम है क्या और हाँ ये मेरी लाइफ है तुम्हारी नहीं लीफ विलेज में अब तुम सब के साथ निंजा निंजा खेलने के दिन खत्म हो गए उन सब ही ने अपनी जान खत्रे में डाली तुम्हें बचाने के लिए कोई बहुत बड़ा काम तो नहीं किया अगर मैं तुम जैसे दोस्तों के बीच रह जाता तो इतना ताकतवर कभी नहीं बन पाता तुम्हारा दिमाग खराब हो गया तुम्हें क्या लगता है जब तुम उसके पास जाओगे तो वो तुम्हें सब कुछ ठाली में सचा कर देगा तुम्हें क्या लगता है खड़े खड़े तुम्हें अपनी जिंदगी यू बरबात करते हुए मैं देखता रह जाओंगा इन बातों से मुझे कोई फार्क नहीं पड़ता और अगर फिर भी तुम मेरे रास्ते में आए तो मुझे तुम्हें मिटाना होगा क्या बात है पहले तो इतना ताकत्वर नहीं था बस बहुत हुआ सासके दिखाई नहीं देता अभी तो होश आया है मुझे असल में बहका हुआ तो वो था इसलिए अब मुझे तलाश है ताकत की आखरी वर्निंग दे रहा हूँ तुम बहुत बड़ी गल्ती कर रहे हो फायर स्टाइल ड्रागन फ्लेम जोट्सू सासके थत तेरी की बस इतनी ही ताकत है तुमने मुझे लगा कि तुम ताकतवर हो अभी तक है अहसास नहीं हुआ मैंने शारिंगन तो योज किया ही नहीं ये गुसा मदलाओ अपनी सिंदगी में कभी भी सिर्फ और सिर्फ नफरत और ताकत से मैं अपने भाई को पीछे छोड़बाऊंगा अगर तुम होश में आ गए हो तो समझ गये ना कि ये कोई मजाग नहीं आज मैं तुम्हें दिखाऊंगा असली ताकत शारिंगन की क्यों नहीं मैं भी फाइनली अपने पुरी ताकत का इस्तमाल कर पाऊंगा शैडो क्लोन जुट्सू है से तो क्या ही होगा शारिंगन की बदालाद मैं शुरू से जानता था कि तुम में से असली कौन है इस टाइम फार मौन जुट्सू बस यही सब कर सकता है तू किसका इंतिजार है तूशे चाहे रास्ते में जितनी भी रुखावट या है मैं ताकत हासिल कर कर रहा हूँगा काफी देर हो चुकी है पापा मम्मी यह तुम ने क्या किया बेवकूफ छोटे भाई मांगे क्यों शारिंगान बस करो इताची तुमने ऐसा क्यों किया है इताची अब तुम मत से नफरत करोगे मेरी तरह तुम भी से होचो मांगे क्यों शारिंगान यूज कर सकते तुम्हें अपने बेस्ट फ्रेंड को खत्म करना होगा मेरे बेवकूफ छोटे भाई तरकी नफरत को और बढ़ाओ और जिस दिन तुम्हें मेरे जिसी आँखे मिल तबा कर मेरा सामना करना हो अब मैं तुम्हारे लिए क्या हूँ? एक चीज मेरे लिए खास थी हमारी दोस्ती हम दोनों बेस्ट फ्रेंड्स बन गए इसलिए तुम्हें खत्म करना मेरे लिए ज्यादा जरूरी है मैं ये समझ नहीं पा रहा इस बार हिसाब हमेशा के लिए बराबर हो जाएगा हिदोरी लासेंगा कर दो कर दो दो पंग कर दो दो कर दो